नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल Gunjan Guru Ji में। सो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिर से टॉप थर्टी question जो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। question नंबर फर्स्ट आपके स्क्रीन के सामने है। question फर्स्ट है, मस्तिष्क में प्यास के केंद्र स्थित होते हैं। प्यास के केंद्र स्थित होते हैं मस्तिष्क में, कहाँ पर होते हैं तो आपको बताना है हाइपोथैलेमस में। हाइपोथैलेमस में मस्तिष्क के प्यास का केंद्र स्थित होता है। ठीक है, पीयूष ग्लैंड यहाँ पे दिया है, हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्लैंड होती है पीयूष ग्लैंड। सेकेंड question है, भोजन में सॉरी मनुष्य में भोजन पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया कितनी अवस्था में पूर्ण होती है? जैसे कि आप खाना खाते हो तो खाना डाइजेस्ट होने में कितनी अवस्था की आवश्यकता होती है, कितनी आवश्यकता में भोजन हमारा पूर्ण होता है, आपको बताना है, जिसका राइट आंसर है ऑप्शन फाइव, फाइव अवस्था में पूर्ण होती है। question नंबर थर्ड पे आते हैं, रक्त बिंबाणु का जीवन काल कितने दिन का होता है? देखिए यहाँ बिंबाणु की बात की गई है, यानी कि प्लेटलेट्स की। प्लेटलेट्स का जीवन काल कितने दिन का होता है? तीन से पाँच दिन का होता है। यहीं पर अगर हम बात करते हैं आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स का, तो आपको बताना है वन ट्वेंटी डेज होता है। लेकिन अगर प्लेटलेट्स की बात करें तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। question नंबर फोर्थ, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना होता है? यानी कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का रेशियो पूछ रहा है कितना होता है, तो सिक्स हंड्रेड रेशियो वन होता है इसका रेशियो। question नंबर फाइव, पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ति किससे होती है? देखिए पौधों को हाइड्रोजन की जो प्राप्ति होती है वो कहाँ से होती है? जल से होती है। ठीक है, जिसका सूत्र क्या होता है? एच टू ओ होता है। तो यहाँ से इनको क्या मिल जाता है? हाइड्रोजन मिल जाता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन बी होगा। question नंबर सिक्स, भारत में खनिज तेल का उत्पादन सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया है। देखिए भारत में खनिज तेल का उत्पादन कहाँ पे प्रारंभ किया गया है, तो आपको बताना है डिगबोई में। डिगबोई में भारत में खनिज तेल का उत्पादन प्रारंभ किया गया है। नेक्स्ट question है आपका, हॉर्नबिल महोत्सव निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए हॉर्नबिल महोत्सव की यहाँ पे बात आ रही है, तो हॉर्न हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है यहाँ पर आपसे पूछा गया है, तो आपको बताना है नागालैंड में मनाया गया है, इसलिए राइट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट question है आपका, व्यास सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? देखिए व्यास सम्मान की यहाँ पे बात कर रहे हैं कि व्यास सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो साहित्य में। ठीक है, साहित्य में व्यास सम्मान दिया जाता है।
नेक्स्ट question है आपका, चपचर चपचार कूट त्यौहार किस प्रदेश में मनाया जाता है? देखिए चपचार कूट त्यौहार का नाम है और चपचार कूट त्यौहार किस प्रदेश में मनाया जाता है, यहाँ पर ये पूछा गया है किस प्रदेश में मनाया जाता है। तो आपको बताना है कि मिजोरम में मनाया जाता है चपचार कूट त्यौहार, ठीक है। इसलिए राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो गया। question नंबर टेन, शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में लगभग कितना समय लगता है? देखिए शरीर के भीतर रक्त को परिभ्रमण में लगभग लगभग जो टाइम लगता है वो 21 सेकंड लगता है, ठीक है। इसलिए इसका राइट आंसर आपको बताना है option B. Question number next, England का बगीचा किसको कहते हैं? देखिए इंग्लैंड का बगीचा हम किसको कहते हैं? ऑक्सफोर्ड, किंटन, लंदन या बैंकॉक को कहते हैं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? आप हमें एक बार कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। क्या? ऑप्शन बी मतलब कि कैंटन, ठीक है। अच्छा, इसका question शायद मैंने आपको गलत बता दिया है क्या? शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में लगभग कितना समय लगता है? इसका राइट आंसर इक्कीस सेकंड ना होकर तेईस सेकंड होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर तेईस सेकंड है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, गलती हो गई है, मैंने इक्कीस बताया लेकिन तेईस सेकंड होगा, ठीक है। चलिए इसका question आपको क्लियर हुआ। इलेवन का राइट आंसर ऑप्शन बी है केंटन। question नंबर नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय गीत है? देखिए यहाँ पर पूछा गया है उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय गीत कौन सी है, ठीक है। तो लोकप्रिय गीत कौन सी है भाई, आपको बताना है कजरी, ठीक है। कजरी यहाँ की लोकप्रिय गीत है, कहाँ की? उत्तर प्रदेश की। प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से बाघ संरक्षण कार्यक्रम इनमें से किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? देखिए प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से जो बाघ संरक्षण कार्यक्रम है वो किस वर्ष में हुआ था, तो आपको बताना है कि वो 1973 में हुआ था, यानी कि 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर टाइगर के नाम से जो बाघ संरक्षण कार्यक्रम है वो हुआ था। question नंबर 14, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा किस देश में अपनाई गई है? देखिए भारत में जो एकल नागरिकता है वो हम बात करते हैं किस देश के बारे में, तो आपको बताना इंग्लैंड में अपनाई गई है, इसलिए इसका राइट आंसर भी ऑप्शन ए होगा। दक्षिण ध्रुव की खोज किसने की थी? ठीक है, देखिए दक्षिण ध्रुव की खोज के बारे में पूछा जा रहा है कि दक्षिण ध्रुव की खोज किसने की थी, तो दक्षिण ध्रुव की खोज एंडरसन ने की थी। एंडरसन ने दक्षिण ध्रुव की खोज की थी, इसलिए राइट आंसर इसका ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट question पे आते हैं, question नंबर 16 पे।
निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर को मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने में सहायता करता है? यहाँ पे थोड़ा सा question को ध्यान से समझिएगा। निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने में कौन सहायता करता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो होना चाहिए वो श्वेत रुधिर कणिकाएं होना चाहिए। क्यों श्वेत रुधिर कणिकाएं होना चाहिए? देखिए, सबसे पहले श्वेत रुधिर कणिकाएं को हम डब्ल्यू बी सी कहते हैं और इसको एक और नाम दिया जाता है जिसको हम ल्यूकोसाइट्स कहते हैं। ये साइंस की लैंग्वेज में इसको ल्यूकोसाइट्स के नाम से जाना जाता है। अब ये जो श्वेत रुधिर कणिका होता है इसका काम होता है रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करना। तो मानव शरीर में संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए कौन हमें आगे प्रेशर देगा? वो डब्ल्यू बी सी ही होगा। अगर आपके बॉडी में डब्ल्यू बी सी की किसी भी तरीके की कमी हो जाती है तो ये समझ लीजिए कि आपको रोगग्रहित होने से, मतलब रोगों से ग्रस्त होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। आपको एक नहीं दस बीमारी हो सकती है तुरंत, ठीक है, क्योंकि हमारे बॉडी में जब डब्ल्यू बी सी होते हैं ना, वो क्या करते हैं कि रोगों को आने से पहले उनसे लड़ते हैं, ठीक है। अब अगर डब्ल्यू बी सी की मात्रा अच्छी है, आपकी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग है, तो वो मार के भगा देते हैं, अन्यथा फिर यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। याद रखेंगे आप लोग। यहाँ पे आता है लाल रुधिर कोशिका। लाल रुधिर कोशिका का काम क्या होता है भाई? ऑक्सीजन का परिवहन करने का काम करता है, है ना, ब्लड का संचार करने का काम करता है, ठीक है, पोषक तत्वों को एक, एक, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन तक पहुंचाने का काम करता है। तो आरबीसीज की भी कमी नहीं होनी चाहिए हमारे बॉडी में, है ना। अगर आरबीसीज की कमी हो जाएगी तो भी आपको डिसीज हो सकते हैं। सबसे पहले तो एनीमिया रोग हो जाएगा, ठीक है, उसके अलावा भी आपको हजार रोग होंगे क्योंकि आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। भाई ब्लड की कमी तो ऑक्सीजन की भी कमी, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, हम लोग question नंबर सेवनटीन पे आते हैं। किस राज्य में का, आ, कानुमा त्यौहार मनाया जाता है? कानुमा त्यौहार मनाया जाता है कहाँ पर मनाया जाता है, कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो तेलंगाना में। question नंबर एटीन, पश्चिम बंगाल में फर्शों पर चित्रकारी का कौन सा रूप प्रसिद्ध है? देखिए पश्चिम बंगाल की यदि बात आ, आ जाए तो आपको बस बिना देखे बता देना अल्पना, ठीक है। पश्चिम बंगाल में जो फर्शों की चित्रकारी है वहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा अल्पना, यानी कि चित्रकारी कौन सा प्रसिद्ध है तो अल्पना प्रसिद्ध है। question नंबर नाइनटीन, निम्न में से कौन सी नदी भ्रंश भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो भाई भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदी का नाम क्या है? राइन नाम है। question नंबर ट्वेंटी, जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? देखिए जल के आयतन के आधार पर अगर विश्व की सबसे बड़ी नदी की बात यहाँ पे की जाए तो ऑप्शन सी है अमेजन। अमेजन जो जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी मानी जाती है।
Question number twenty one, Yamuna नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? देखिए यमुना नदी जो होती है वो कौन से राज्य से नहीं होकर गुजरती है? तो आपको बताना है कि गुजरात से होकर यमुना नदी नहीं गुजरती है। ठीक है, question काफ़ी अच्छा है और इंटरेस्टिंग question है। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, video को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको क्लासेस कैसे लगी। Question number twenty two, Sardar Sarovar बांध किस नदी पर बनाया गया है? देखिए सरदार सरोवर बांध की यदि बात की जाए आपसे तो आपको बताना है नर्मदा नदी, नर्मदा नदी पर बनाया गया है। Question नंबर ट्वेंटी थ्री पे आते हैं, म्यांमार का सर्वाधिक सीमा किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? देखो म्यांमार की जो सर्वाधिक सीमा होती है ना वो भारत किस राज्य को स्पर्श करती है? तो आपको बताना है कि अरुणाचल प्रदेश को, इसलिए राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी है। किस पर्वत श्रेणी को उच्चक एशिया की रीढ़ के नाम से जाना जाता है? देखिए कौन सी पर्वत श्रेणी को उच्चक एशिया की रीढ़ के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है काराकोरम पर्वत श्रेणी, काराकोरम पर्वत श्रेणी जिसे हम लोग एशिया की रीढ़ के नाम से जानते हैं। Question नंबर ट्वेंटी फाइव और लास्ट question है आपका, किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? देखिए किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? तो भाई आपको पता है टंगस्टन का सबसे अधिक होता है इसका गलनांक। ठीक है, तो आपको इस तरीके से टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस मैंने बताए जो काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट question थे। अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक करके शेयर करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ।